Previous year question paper 2023 class 10 chapter 3, chapter 3 जो है pair of linear equation in two variable. इससे पहले दो चैप्टर की वीडियो बना दी गई, अगर आपने नहीं देखा उन वीडियोज को जाके प्लेलिस्ट में chapter wise देखिए, जितने भी क्वेश्चन आपके 2023 में पूछे गए थे सारे क्वेश्चन का डिटेल एक्सप्लेनेशन है और बहुत ही सिंपल और आसान कॉन्सेप्ट के साथ समझाया गया है, बहुत ही मजा आने वाला आपको। चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ। Hello everyone, welcome to Challenger Classes. अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है इसमें दिया गया the value of k for which the pair of equations k x equal to y plus two and six x equal to two y plus three has infinitely many solution. सबसे पहले जो PAIR OF LINEAR EQUATION दिया गया है उसमें बोला गया एक कंडीशन लगाया गया वो इन्फिनिटी मेनी सोल्यूशन का है। तो ये पहले हम समझते हैं इस कॉन्सेप्ट, इस, इस क्वेश्चन को करने से पहले हम किस कॉन्सेप्ट का यूज करने वाले हैं। तो फटाफट उसको देख लेते हैं एक मिनट के अंदर में कि अगर कहीं पर ऐसा आता है कि A one X, A one X plus B one Y plus C one equal to zero दिया हुआ और A two X plus B two Y plus C two equal to zero है, तो अगर इनको हमें सॉल्व करना है तो क्या करेंगे हम, किसको तीन कंडीशन बनता है। ये तीनों कंडीशन में अगर ऐसा कहीं कंडीशन आए ए वन अपॉन में A two, A two not equal to B one upon में बी टू, देखो इनके कोफिशिएंट को डिवाइड करते हैं, अब कंडीशन चेक करते हैं, ये A one upon A two और B one upon B two अगर बराबर नहीं आते, एक ऐसा कंडीशन बनता है जिसको हम बोलते हैं कि ये ग्राफ जो बना रहा होगा इंटरसेक्टिंग बना रहा होगा। कैसा ग्राफ बना रहा होगा, इंटरसेक्टिंग। और इंटरसेक्टिंग ग्राफ ऐसे बनते हैं आपका, ऐसे कहीं ना कहीं दोनों लाइन एक दूसरे को कहीं किसी ना पॉइंट पे कट कर रहे होंगे। जब पॉइंट पे कट कर रहे होंगे तो उसके कितने सोल्यूशन होंगे, यूनिक सोल्यूशन होंगे। कितने सोल्यूशन, और यूनिक सोल्यूशन होंगे और वो कंसिस्टेंट होगा। और दूसरा क्या होता है कि कहीं ए वन अपॉन में ए टू, ए वन अपॉन में ए टू बराबर हो जाए बी वन अपॉन में बी टू और इक्वल हो जाए सी वन अपॉन में सी टू के, ऐसा बनता है तो हम बोलते हैं वो कोइंसाइड कर रहा है। क्या कर रहा है, कोइंसिडेंट या कोइंसाइड कर रहा है, ठीक है। और इसका जो ग्राफ बनता है एक के ऊपर एक ग्राफ होता है, मतलब दोनों एक दूसरे के, इसके इन्फिनिटी मेनी सॉल्यूशन बनते हैं। कितने सॉल्यूशन होते हैं, इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन होते हैं, ठीक है। और हम आगे का बात करें कि ए वन अपॉन में ए टू, ए वन अपॉन में ए टू अगर बराबर हो जाए बी वन अपॉन में बी टू not equal हो जाए सी वन अपॉन में सी टू के, तो कौन सा सॉल्यूशन आपका बनता है, पैरेलल ग्राफ बनता है। क्या बनता है, पैरेलल। इसकी कंडीशन हम कर रहे हैं, इसके कोएफिशिएंट को, इसके कोएफिशिएंट, इसके कोएफिशिएंट को सबको डिवाइड करते हैं। तो अब जिसमें जो कंडीशन बन जाता है, अगर ये कंडीशन बना ये कंडीशन बना तो हम बोलते हैं इंटरसेक्टिंग, अगर ये कंडीशन बना तो क्या हो जाएगा, कोइंसिडेंट बन रहा है, और ये कंडीशन बना तो क्या हो जाएगा, पैरेलल बन जाएगा। और पैरेलल का मतलब कि एक दूसरे से ये लाइन जो पैरेलली जा रहे हैं और इसमें नो सोल्यूशन होते हैं, कोई भी सोल्यूशन नहीं आता इसका, ठीक है। और जिसमें सोल्यूशन मिलता है उसको कंसिस्टेंट बोलते हैं, जिसमें सोल्यूशन नहीं बोलता है इनकंसिस्टेंट बोला जाता है। तो चलिए इस कॉन्सेप्ट का हम यूज करने वाले हैं और इस कॉन्सेप्ट का यूज करके हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। सबसे पहले इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ, क्वेश्चन में जो दिया गया है आपको हम्म, कि k की वैल्यू फाइंड करना है। इक्वेशन जो दिया गया k x, k x equal to y plus two, y plus two और इसको और थोड़ा सा स्टैंडर्ड फॉर्म में k x minus y equal to two, ये फर्स्ट इक्वेशन बन गया। फिर दूसरा क्या है, six x equal to two y plus three, two y plus three, two y plus three, इसको इधर करिए six x minus two y equal to three, ये सेकेंड इक्वेशन बन गया, ठीक है। अब क्या करना है, इनको कंपेयर कर लेना है। कंपेयर करके a one b one c one की वैल्यू, ए वन की वैल्यू इससे a one b one c one की वैल्यू से निकल जाएगा, ए वन की वैल्यू के कॉमा बी वन की वैल्यू हो जाएगा माइनस वन और सी वन की वैल्यू हो जाएगा two. A one b one c one की वैल्यू मिल गया। अगर a one b one c one की वैल्यू मिल गया, ऐसे ए टू की वैल्यू निकालो सिक्स और बी टू वैल्यू निकालिए माइनस टू और सी टू वैल्यू निकालिए थ्री। अब क्या करना है, यहां से आपको क्या करना है, हमें कंडीशन क्या दिया अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन में जो दिया हुआ है कंडीशन कि ये बना रहा इनफाइनाइटली मेनी सोल्यूशन, ठीक है, इनफाइनाइटली मेनी सोल्यूशन। इसका मतलब ये दिया हुआ कि ए वन अपॉन में ए टू बराबर होगा बी वन अपॉन में बी टू और इक्वल होगा किसके, सी वन अपॉन में सी टू के। तो अगर ये वाला मिल गया आपको तो इसमें सारी वैल्यू को पुट करिए। ए वन की वैल्यू मिल चुका है के अपॉन में सिक्स इक्वल आ जाएगा, बी वन की वैल्यू आ गया माइनस वन अपॉन में माइनस टू और सी वन वैल्यू आ गया टू अपॉन में थ्री। अब आप इनमें से, इनमें से इनको इसको बराबर करिए और इसको इसको बराबर करके देखिए, ठीक है। तो k अपॉन में six equal to minus one upon में minus two, minus minus से कैंसिल, टू का इधर मल्टीप्लाई करिए, टू के इक्वल टू कितना हो जाएगा सिक्स, और के की वैल्यू कितना आ जाएगा सिक्स डिवाइड बाई टू करेंगे ये आ जाएगा थ्री। तो के इक्वल टू कितना हो गया थ्री हो गया, के की वैल्यू आया थ्री। और ऐसे हम एक बार इसको और इसको बराबर कर लेते हैं तो यहां से हो जाएगा के अपॉन में six equal to two upon में थ्री, थ्री का इधर मल्टीप्लाई कर दीजिए आप, तो three k equal to two into six हो गया, और इसको डिवाइड करेंगे तो k की वैल्यू यहां से हो गया फोर। जब इसको थ्री को डिवाइड करोगे k की वैल्यू आएगा फोर। तो आपके आंसर में दोनों है, थ्री भी है फोर भी है, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? अब देखो k की वैल्यू थ्री भी आया, k की वैल्यू फोर आया। अगर ऐसा है कि k की वैल्यू आपको एक से ज्यादा अलग-अलग वैल्यू मिल रहे हैं, तब आपका वहां जो करेक्ट आंसर होगा डज नॉट एग्जिस्ट, मतलब उसकी कोई वैल्यू एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। तो आपको क्या लगाना है यहां पर, देखो ये क्वेश्चन बहुत अच्छा था, बच्चे क्या करेंगे फटाफट इन दोनों को निकालेंगे और आंसर करेंगे क्या, ये थ्री वाला हो जाएगा। अगर कुछ बच्चे करेंगे ये फोर वाला लगा देंगे। अब जो भी लगाएंगे वो तो ऑप्शन में तो दिया ही पहले से, लेकिन ये ना होता जब के की वैल्यू एक ही क्वेश्चन में के की वैल्यू कई सारे आ रहे हैं, तब वो क्या होता है वहां पर के की वैल्यू एग्जिस्ट ही नहीं करता। अगर एग्जिस्ट नहीं करता तो उस ऑप्शन को खोजिए जिस ऑप्शन में ये लिखा हो डज नॉट एग्जिस्ट। अगर ये क्वेश्चन आपको समझ में आया, इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, बी। वैसे तो ए बी उल्टा हो गया इधर, देखो ए सी बी डी, कोई बात नहीं, बी वाला ऑप्शन अभी इसके हिसाब से आप सही लगाते हैं और ये बी वाला सही है। और ये क्वेश्चन अगर आपको समझ में आए तो एक कमेंट करना ना भूलें, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है आपके लिए ऐसे ही क्वेश्चन लेके आते रहें। और अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें जिनसे उनका भी फायदा हो पाए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।